दोस्तों रुश्कार आदाग स्वक्स्वियकार न्यूज क्लिक के करकर हम हफते की बात में आपका स्वाज़त है दोस्तों आज हम दो बड़ी खबरों पर बात करेंगे देश की ये बहुत बड़ी खबर है जिसको पिछले कई दिनों से जिसके बारे में यूं कहा जाए कि उस खबर को लेकर बारात निकल गई थी वैक्सिन की बारात जहां भी वैक्सिन जाती थी डिब्बे में बंद करके या बड़े बड़े ट्रकों पर एक खास धंके वातावरण में ताकि वो तो कि उसको बहुत ठंड चाहिए बहुत ज्यादा उसका टेंपरेचर नीचे होता है तो ऐसे जब भी वो बाक्स उतरता था कहीं तो लोग ढोल पीटते थे तवाम तरह के गाने गाते थे कहीं जग उसमें हमारे शासन की तरफ से इस उत्सव धर्विता को काफी बढ़ावा दिया गया और ऐसा लगा कि वैक्सिन लोगों को जो उपलग्द कराई जा रही है उसके पहले वैक्सिन की बारात निकाली जा रही है तो आज वो अंजाम तक पहुँच गई और वैक्सिन का आज पहला दिन था 3,006 केंद्रों पर इसकी शुरुवात हुई दोस्तों वैक्यानिकों के काम को हम से लूट करते हैं और निश्चित रुप से विक्यान के मामले में हम कोई अफवाबाजी किसी भी तरह की भ्रावत सूचनाओं को हम उसको तवज्जो नहीं देते लेकिन आज होच स्कोर्ड के रिसर्च के आदार पर उनके क्लिबरेशन से जो क्या है इन दोनों में सरकारी एजंसियों engag्यों को यह तैख करना है कि कि किस को कहा कौन सी वैक्सिन मिलेगी यह आपके उपर निर्भर नहीं आए या जिसको यह सर्विस दी जा रही है उसके उपर निरभर नहीं है की वो कूउन सी ले फिलात अभीं तो ऐसे में दिल्ली के तहीं अस्पतालों में जो भारत वायोटेग की जो वेक्सिन है जिसका嗎 को वैक्सिन है उससे लगाया गया इस पर रामनोर लोईया अस्पिताल यो देश का बहुत नामी अस्पिताल है वहां के जो रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं उन्होंने विरोध किया और उन्होंने कहा कि हम इस वैक्सिन को नहीं लेना चाहते हमें सीरम इस्ट वाली जो वैक्स करके और इन चीजों को हल करना चाहिए लेकिन यह हम बिल्कुल साफ साफ जरूर करना चाहेंगे कि वैक्सिन दुनिया भर में इसे माना जाता है वह ज्यानिक भी मानते हैं और जो डिमोक्रसी जिन देशों में बहुत मैच्चूर है वहां के अवाम वहां के शासन वहां के आरे अज़ेंशियां सभी मांने हैं कि यह बार में आपके उपर निरभर में को। दुने滹एिल देशों के और जाशनीटा चीजों के हैं क्दश का मिज़ए ज norm जरूर कि या चाहिए ऐशाएंसा बहु법 सारे लोग कह रहे हैं। सर्म डॉक्टर सब तो पह रहे हैं तो एक तो ये एक विवाद शुरू में ही पैदा हो गया हम मानते हैं कि इस विवाद का जरूर सरकार को और डॉक्टर को हल करना चाहिए जिससे समाज में इसी भी तरह की गलत पहमी खासतर मेडिकल साइंस को लेकर रिसर्च को लेकर नौ बने जहां तक तीसरे चरण के ट्राइल का प्रश्ण है उसको लेकर भोपाल से लेकर दिल्ली तक उन्हें से लेकर हैडराबाद तक बहुत सारे सवाल उठे हैं उस पर भी शासन को चाहिए कि देश की अवाम को जनता को साफ सा आप बताए कि क्या इस्थितियां हैं क्या नहीं हैं जिससे लोगों के दिमागों से किसी भी तराका उनके दिमागों में कंफ्यूजन नरहें दोस्तों अब हम आते हैं यह वैक्सिन की बारात जो है इसके बाद आम तोर पर अपने देश में वैक्सिन और वैक्सिनेशन ये भी इसको एडॉक्ट करती रही हमेशा तीका बहुत प्यब्ल शब्क है दो प्यकरत और वैक्षिनेशन कौक को तीका करण कहते हैं तो हम टीका करण अपने इस हिंदिकारिप्रम में कहें तो ज्यादा बेतर हो गा लेकिन ये जो टीका है और यह जो टीका करण है दोस्तों यह अगर कोई मानता है कि यही एक मात्र समाधान है इस तरह के संक्रमण को बढ़ाने वाले या संक्रमण आधारीत रोगों से रोगठाम के लिए आपदा या महामारी की रोगठाम के लिए तो दुनिया भर के बीच क्ली सांस में जो रिशर्च हुई है वह सच यह है कि अपने देश में अगर संक्रमण की बिमारी हो या गैर शंक्रमण वाली बिमारियां हो अब जैसे आप देखें अपने देश में समसे अधिक मौतें जो लोगों की होती हैं, वो किस तरह के लोगों से होती हैं, COVID-19 से डेल लाक लोग बरे हैं, अभीतर एक करोड से थोड़े उपर लोग संक्रमी थें, लेकिन अपने देश में लाखों लोग हर साल डियाविटीज से मरते हैं, डियाविटी हार्ट से जुड़ी बिमारियों के कारण मर रहा है, इसी तरह से कैंसर, कैंसर जंग लेवा बिमारी है, और कैंसर के रिसर्च से लेकर उसके उखचार में कितने कम केंदर अपने देश में हैं, इसकी कलपना आप कर सकते हैं, लेकिन इसके पीछे असल कहानी क्या है दोस्तो इसके पीछे असल कहानी ये है कि अपने देश में जो बजट का बड़ा हिस्सा है, वो दूसरी चीजों पर खर्च होता है, मेडिकल पर यनि आपके हेल्थ केर पर लोगों के स्वास की रक्षा पर बिलकुल खर्च नहीं होता, कितना खर्च होता है, उतना ही खर्च होता है जितने में रफाल के जहाज आते हैं हमारी देश में अगर वो कुछ 1000 करोड के आते हैं तो उतनी 1000 उससे भी कम खर्च होता है और अगर आप देखिए तो GDP का 1.4 से लेकर 1.6% मारा जा रहा है कि अभी खर्च हो रहा है सरकार करती है कि अब इसको 2.4 कर चुके हैं पता नहीं कि को 6% GDP का करने की हैं और आज से नहीं बहुत पहले से लेकिन 6% क्या 4% भी वो नहीं हो सका है 2.4 और 3.4 के दावे होते रहे हैं लेकिन सच यह है कि कभी भी अपने आज GDP का वहाँ 2% से अधिक कभी बढ़ा ही नहीं तो ये इस बार budget session है दोस्तों अब देखना है कि इस को ये बुद्धी सद बुद्धी आती है या नहीं कि कैसे हम regular जो खर्च है medical पर health care पर कैसे उसको हम इजाफा उसमें करें और वो एक permanent व्योस्ता हो ये नहीं कि आप यहां एक आपदाई तो आप दोड़ने लगे आप चीखने लगे चिलाने लगे आपने कहा हमें अस्पत regulator नहीं है हमारे पास doctor नहीं है हमारे पास kit नहीं है medical के तो ये चीजें मुझे लगता है खतम होनी चाहिए और दुनिया के ऐसे कुछ मुल्क जिन्होंने नजीर पेश किया है कि कैसे covid-19 को fight out उन्होंने किया उनमें कुछ छोटे देश भी हैं कुछ बड़े देश भी हैं त उसने अपने मुल्क में लोगों की जो मौत है वो होने नहीं दी बहुत कम लोग मरे दुनिया में सबसे कम जो लोग मरे हैं उनमें वियतनाम है उसने संक्रमण को फैलने नहीं दिया इसी तरह से क्यूबा और इविन चीन ने भी covid-19 जहां सबसे पहले पहला जो बताया जात कि मुझे लगता है कि ठीक है आपस की प्रस्जिज़ा अपनी जगह है लेकिन अगर कोई मुल्क बहतर पर्फॉर्म करता है चाहे वो कोरिया हो नारत कोरिया हो चाहे वो वियतनाम हो चाहे चीन हो चाहे क्यूबा हो कोई भी देश फिनलेंड हो कोई भी देश हो New Zealand हो हमें उ आज अपने सभाज को अपने देश को अपने देश की एजनसी को सरकार को ये जरूर तै करना चाहिए पहली बात तो मैं ये करना चाहता हूं तो इससे ये वैक्सिन को लेकर जो एक मेला एक बारात का द्रिश्य पेश किया गया ताकि लोगों को लगे कि बहुत कुछ देश मे रहा है लेकिन सच यह है कि हमारी अस्पतालों की हालत आप देखिए तो वाकई ऐसा कुछ नहीं हो रहा है अस्पताल बुरी हालत में हैं लोगों में अगर इब करते हैं अगर इम्मेंटीन तो यह जो अगर आई है तो ये एक प्राकृतिक या एक अपनी जो परिस्थितियां अपने देश की हैं परिस्थिती जन्न जो कारण है वो इसके लिए बड़े फैक्टर है न कि हमारी दवादारू की व्योस्ता इसके लिए मत उन फैक्टर है तो दवादारू की व्योस्ता मेडिकल और जब तक बेहतर नहीं होगा तब तक हम इसको स्थाई तोर पे fight out नहीं कर पाएंगे दोस्तों और हमारी दूसरी खबर है किसान अंदोलन के मुद्धे पर किसान अंदोलन में आज एक नया development सामने आया है आज 22 दिन है किसान अंदोलन की इन सर्द रातों में हजारों लोग सड़क पर हैं आस्मान के नीचे आज एक ऐसी स्थिती पैदा कुई है किसान अंदोलन के मुद्धे पर जो हम अमूमन देखते हैं कि विपक्ष के नेताओं को या अपने किसी विरोधी को अगर इस सरकार को सताधारी जो संरचना है उसको उनको परिशान करना होता है या उ हमको किसी तरह से अपने शिकंजे में लेना होता है तो जो इस स्ट्रेटीजी ये सरकार एडाप्ट करती है कुछ वैसी ही स्ट्रेटीजी आज किसान अंदोलन के मोरशे पर दिखाई पड़ी और वो ये कि एक सज्जन है बलदेव सिंग सिरसा ये हर्याना के किसान नेता है और लोग भलाई इंसाफ वेलफेर ससाइटी के अध्यक्ष है ये भी उन नेताओं में हैं जो निगोशेशन में भाग लेते हैं यानि किसान अंदोलन के साथ इतने लोग जुड़े हैं उन में एक प्रमुख नेता हर्याना से ये भी है तो ये बलदेव सिरसा सही चार किसी कसित साजिश में लिप्ठ होने का एक मामला है कोई पहले से चली आ रही केस है उस केस में ये सिख फार जस्टिस का कोई केस है उसमें पूश्ताज के लिए इन लोगों को ही बुला दिया है अब आप कल्पना कीजिए कि इसके पीछे क्या कहानी हो सकती है इसमें एक और कोई दूसरा धंदा करते हैं इन लोगों में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जो धरना स्थल है किसानों का वहां लंगर चलाने के काम में भी जुटे हुए है तो आप देख सकते हैं कि क्या-क्या हो रहा है तो निया की नोटिस को लेकर इन नेताओं ने कहा है कि वह एपिय के लोग को कमजोर करके उसको तोड़ने के लिए उसको एक तरह से बिहाल करने के लिए यह एक सरकारी एक लगता है कि यह भी एक तरीका है जो अपने विपक्षियों और विरोधियों को सरकार दबाने के लिए अडाप्ट करती है कुछ वैसा ही तो यह बिल्कुल लास्ट म मैं यही कहूंगा कि 26 जिनोरी के मध्दे नजग सरकार को प्रोवकेटिव नहीं होना चाहिए और सरकार को चाहिए कि वो बकायदे अप्री इस्तितिनों पैदा होने दे निगोशियेट करे पहले दिन से नौमे चक्र की जो बारता होई पहले चक्र से उसमें कोई परिणाम न करके मेनिंगफुल निगोशेशन करना चाहिए और सरकार को चाहिए कि 26 जनोरी की जो एक उन्होंने ऐलान किया है अलग से ट्राली और ट्रेक्टर रहली करने की उसकी नौबत नौपैदा होगी इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत घन्यवाद नमस्कार आदाब सत्र कि झाली अले बहुत प्तandy में अले एeringा करी आदादावных झाल झाल